आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Coal reserves are said to be enough to last for another hundred years. Do you think we need to worry in such case? Why or why not? यहाँ पे बोला गया है कि जो कोल रिजर्व्स हैं वो माना जाता है कि नेक्स्ट हंड्रेड सालों के लिए वो चलता रहेगा, लेकिन हमें इस चीज में वरी करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इस पे हमारा क्या विचार है। तो बेसिकली क्या होता है कि कोल जो है ये हमारा एक फॉसिल फ्यूल है, ऐसा फॉसिल फ्यूल जो कि डे बाय डे डिक्रीज करता जा रहा है और जो कि एग्जॉस्टिबल फॉसिल के अंदर कंसिडर होता है। ऐसा इसी वजह से क्योंकि क्या होता है कि फॉसिल फ्यूल के बनने का जो टाइम होता है वो होता है मोर देन थाउजेंड ईयर्स, और मोर देन थाउजेंड ईयर्स पे अगर फॉसिल फ्यूल बनता ही है तो अगर हम लोग इसे अभी ही ख़त्म कर देते हैं तो आने वाले जनरेशन में ये जाहिर सा बात है कि हमें फॉसिल फ्यूल जो है वो नसीब नहीं होगा। और जो जिस स्पीड से हम लोग जो ह्यूमंस हैं वो ये चीज़ कंज्यूम कर रहे हैं जो फॉसिल फ्यूल है, जैसे फॉर एग्जांपल कोल, पेट्रोलियम, उससे ये ज़रूर लगता है कि आने वाले हंड्रेड ईयर्स में ये जो फॉसिल फ्यूल है वो एकदम से रिड्यूस्ड या फिर एकदम से क्या होगा कि ख़त्म हो जाएगा। और जैसे ही या फिर हम लोग कह सकते हैं कि जिस तरीके से ये फॉसिल फ्यूल अगर ख़त्म हो जाता है तो ये चीज़ हमारे टेंशन या फिर वरी करने का ज़रूर होता है, क्योंकि फॉसिल फ्यूल जो है वो आफ्टर ऑक्सीजन और फूड सबसे ज़्यादा यूज़ किए वाले चीज़ों में एक है, क्योंकि फॉसिल फ्यूल से ही हर काम जो है वो पॉसिबल हो पाता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम लोग इलेक्ट्रिसिटी का बात करते हैं तो वो भी फॉसिल फ्यूल से होता है। अगर हम लोग वाटर पंप्स का बात करते हैं तो वो भी क्या होता है कि पॉसिबली फॉसिल फ्यूल से ही होता है। अगर हम लोग व्हीकल्स का बात करते हैं तो वो भी फॉसिल फ्यूल से होता है। और इसीलिए हमें ऑल्टरनेटिव मेथड्स पे ध्यान देना चाहिए जिसके लिए फॉसिल फ्यूल्स जो है वो सस्टेन हो सके। जैसे फॉर एग्जांपल हमें कुछ ऐसे रिन्यूएबल एनर्जीज पे ध्यान करना चाहिए या फिर ऐसे रिन्यूएबल एनर्जीज पे स्विच करना चाहिए जिसके लिए हमारे फॉसिल फ्यूल जो है वो वेस्ट कम हो या फिर कंजम्पशन रिड्यूस हो। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग को विंड पावर प्लांट में ज़्यादा ध्यान चाहिए या फिर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि विंड जो है ये एक इनएग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्स है जो कि कभी ख़त्म नहीं होगा। या फिर जैसे हम लोग को सनलाइट से बहुत कुछ करना चाहिए या फिर यूटिलाइज करना चाहिए जिससे कि फॉसिल फ्यूल का यूटिलाइजेशन कम हो और वो ज़्यादा से ज़्यादा दिन तक यहाँ पे अर्थ सरफेस में सस्टेन हो सके।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।